हेलो एवरीवन, मैं शिल्पा shilpacookingfood में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही आसान रेसिपी और बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी, कच्चे नारियल का लड्डू। बनाना बहुत आसान है, सिर्फ तीन चीज़ों से हम कच्चे नारियल का लड्डू बनाएंगे। अगर रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ मैं ली हूँ दो कच्चा नारियल, इसे मैं अच्छे से धो के ले ली हूँ। अब हम इसे जो ये ऊपर काली काली स्किन दिख रही ना, इसे हम छील लेंगे। आप चाहें तो चाकू से भी हल्का हल्का इसे काट के निकाल सकते हैं। तो इसी तरह हम सारा नारियल छील के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ देखिए सारा नारियल छील के मैं रेडी कर ली हूँ। अब इसे हम मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे। तो मिक्सर जार में ऐसे ही ना डालें, ऐसे ही अच्छे से पीसेगा नहीं। तो हम क्या करेंगे, इसे छोटे छोटे टुकड़े में काट के इसमें डाल देंगे। ये देखिए एकदम छोटे छोटे पीस में रहेगा तो ये अच्छे से पीस जाएगा। बस अब इसे हम बंद करके और इसे हम पीस लेंगे। ढक्कन को लगा देंगे। ये देखिए पिस गया है। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसमें देख लीजिएगा कि कोई बड़ा नारियल टुकड़ा तो नहीं रह गया है, तो हम इसे देख के जो भी बड़े बड़े पीसेस में होंगे उसे हम निकाल लेंगे। अब यहाँ गैस पे रखी हूँ मैं एक पैन। पैन गर्म हो गया है। अब उसके अंदर हम डाल देंगे ये नारियल, और हम कुछ नहीं डालेंगे, बस नारियल ही डाल के हम इसे चला लेंगे। तो बस चलाते हुए हम तीन चार मिनट इसे एकदम बढ़िया से भुनेंगे, इसका सारा पानी सूख जाएगा। तो यहाँ तीन से चार मिनट हो गया है। अब यहाँ हम लेंगे थोड़ी सी मलाई, इसे अच्छे से हम फेंट देंगे। उसके बाद हम मलाई को नारियल में ही ऐड कर देंगे। फिर हम इसे एकदम बढ़िया से मिला लेंगे। मिलाते हुए हम एक से दो मिनट और भूनेंगे नारियल के बुरादे को। बस ये एकदम अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम डाल देंगे एक कप दूध। ये दो कप नारियल था तो उसी कप से हम एक कप इसमें दूध डालेंगे। दूध को हम एकदम बढ़िया से नारियल के साथ ही पकाएंगे। जब नारियल एकदम अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा, दूध को ऑब्जर्व कर लेगा, उसके बाद हम इसमें डालेंगे चीनी। तो जिस कप से हम इसमें एक कप दूध डाले हैं उसी कप से हम आधा कप इसमें चीनी डालेंगे। आप चाहें तो इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन इलायची पाउडर डालने से नारियल के लड्डू का टेस्ट बदल जाता है। तो ये ओरिजिनल टेस्ट के लिए हम इसमें इलायची पाउडर नहीं डाल रहे हैं। आप चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। बस अब उसी कप से हम आधा कप डाल देंगे चीनी और इसे भी हम चला देंगे और चीनी को हम एकदम अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे। जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो नारियल एकदम से जैसे डो होता है ना, डो के डो के फॉर्म में आ जाएगा। बस ये देखिए एकदम अच्छे से ये हो गया है। अब हम गैस को कर देंगे बंद। ये एकदम बढ़िया से बन गया, रेडी हो गया है। गैस को करेंगे बंद और इसे हम बाहर निकालेंगे।
तो अब हम एक ट्रे में इसे निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए। सारा नारियल का इसमें हम निकालेंगे डो को और इसे हम 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। तो ये देखिए 10 मिनट के बाद नारियल एकदम से ठंडा हो गया है। अब इसके हम छोटे-छोटे लड्डू बना लेंगे। छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। बड़ा पसंद हो तो आप बड़ा बनाएं, छोटा पसंद हो तो आप छोटा बनाएं। बस इसी तरह से हम सारा लड्डू बना के रेडी कर लेंगे। हाथ को एकदम सॉफ्ट हाथ से हम बनाएंगे लड्डू को। बस इसी तरह हम सारा लड्डू बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ सारा लड्डू बन के रेडी हो गया है। देखिए कितने इजी तरीके से ये बन के रेडी हो गया। अब इस पर कोई सा भी ड्राई फ्रूट आप लगा सकते हैं। तो यहाँ मैं लगा रही हूँ बादाम। आप पिस्ता, काजू, बादाम जो भी आपको पसंद हो आप वो ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा और अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching.